स्नातक पास मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना हेतु पचास हज़ार राशि प्राप्त करने के लिए अब नया फरमान जारी कर दिया गया है। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के लाभ किन किन छात्रों को मिलेगा उसके बारे में भी इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। साथ ही ऑनलाइन जो आवेदन है वो शुरू कर दिया गया है 2023 से 24 मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के छात्रों को लेकर। तो इसमें जो भी छात्र छात्राएँ कौन सी ऑनलाइन कर सकती है पूरे इसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे और साथ ही महत्वपूर्ण सूचना भी इसमें बताएंगे। और ऑनलाइन करने हेतु आवश्यक जो दस्तावेज है वो क्या क्या लगने वाला है, प्लस ऑनलाइन करने की अंतिम तिथि क्या है, क्योंकि ऑनलाइन करने की जो शुरुआती तिथि है ये आठ दिसंबर से ही स्टार्ट कर दिया गया है। तो सभी के बारे में इस वीडियो में जानकारी लेंगे, अनेक सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप जो भी छात्र छात्राएं इस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो को सभी फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर कर दें ताकि सभी को पता चल सके कि जो भी छात्र छात्राएँ स्नातक पास कर चुकी है उनको लेकर दो हज़ार तेईस चौबीस में आवेदन करने की जो पोर्टल है उसे ऑनलाइन कर दिया गया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना इंपॉर्टेंस डेट जो है, ये एप्लीकेशन बिगन यानी एप्लीकेशन स्टार्ट करने का डेट आठ बारह दो हज़ार तेईस से स्टार्ट कर दिया गया है। और लास्ट डेट जो अप्लाई का ये अभी तक घोषित नहीं किया गया है। हो सकता है कभी भी ये घोषित किया जा सकता है कि लास्ट डेट जो अप्लाई का है वो कब तक रहेगा। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी जो है जनरल या फिर अदर कैटेगरी के छात्राओं का सभी का जीरो रुपया लगने वाला है। किसी भी छात्राओं का यहाँ पे ऑनलाइन करने का फ़ी नहीं लगने वाला है। एक बात ध्यान में रखना है कि जिनका भी लिस्ट में नाम आया है उनका यहाँ पे ज़रूर ऑनलाइन होगा। जो भी अपने कागज़ जो यूनिवर्सिटी और कॉलेज में जमा हो रहा था वो जमा कर दिए हैं तो यहाँ पे उनका ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। ठीक है, महत्वपूर्ण सूचना के बारे में देख लेते हैं कि क्या महत्वपूर्ण सूचना है। यहाँ पे आप सभी छात्र छात्राएँ देख पा रहे होंगे। महत्वपूर्ण सूचना में है कि मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के लिए दिनांक एक चार दो हज़ार इक्कीस से इकतीस तीन दो हज़ार तेईस तक स्नातक पास छात्राओं का रिजल्ट पोर्टल पर अपलोड कर दिया गया है। जो भी छात्राएं इक्कीस चार दो हज़ार इक्कीस के बाद और इकतीस तीन दो हज़ार तेईस से पहले स्नातक पास किए हैं उनका जो रिजल्ट है मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना हेतु जो पोर्टल बनाया गया है उस पर अपलोड कर दिया गया है। अब दिनांक एक चार दो हज़ार तेईस से तीस नौ दो हज़ार तेईस तक का रिजल्ट पोर्टल पर अपलोड किया जा रहा है। साथ ही वैसे कॉलेज जिनका मान्यता प्राप्त नहीं था और अब मान्यता प्राप्त हो चुका है उनका भी रिजल्ट पोर्टल पर अपलोड किया जा रहा है। शिक्षा विभाग द्वारा सभी रिजल्ट तीस दस दो हज़ार तेईस तक अपलोड करने के लिए पत्र जारी किया गया था, जिसका कि काम चल रहा है। जिस छात्राओं का रिजल्ट दिनांक एक चार दो हज़ार इक्कीस से इकतीस तीन दो हज़ार तेईस के बीच जारी हुआ था और वे छात्राएं मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना हेतु लाभ लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन की है और किसी कारणवश उसका आवेदन रद्द कर दिया गया है, वे सभी छात्राओं को पुनः ऑनलाइन आवेदन करने का मौका दिया जाएगा। जिनका भी आवेदन रद्द हो चुका था उनको भी पुनः मौका दिया गया है। वो जब कल से जो फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, भरने का स्टार्ट हो चुका है, उसमें वो लोग भी अपना फॉर्म फिर से फिलअप कर सकती है। जो छात्राएँ पहले आवेदन कर चुकी है, उसमें से कुछ छात्राओं का पैसा उनके बैंक अकाउंट में भेज दिया गया है। वे सभी छात्राएँ अपने अकाउंट का स्टेटस, जो बैंक अकाउंट स्टेटस होता है या फिर आवेदन का जो स्टेटस होता है, उसे बार बार चेक कर लें। जिससे छात्रों का पैसा अभी नहीं भेजा गया, वह सभी छात्रों कुछ दिन के इंतजार करें, बहुत जल्द ही पैसा भेज दिया जाएगा। जिन छात्रों का भुगतान भुगतान असफल हुआ है, वे सभी अपने आधार जल्द से जल्द बैंक अकाउंट में सीडेड कराएं ताकि दोबारा भुगतान की प्रक्रिया शुरू की जा सके। आपको बैंक अकाउंट में जो आपका जो आधार है वो लिंकेड होना चाहिए और बैंक अकाउंट में जो केवाईसी नहीं लगना चाहिए, तो आपके अकाउंट में डायरेक्ट पैसा चला जाएगा। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना हेतु जो लाभ है ये किन किन छात्रों को नहीं दिया जाएगा वो ध्यान से देख लें, नहीं तो फिर आ, फिर वो पछताएंगे कि फिर मुझे पैसा नहीं मिला। तो जान ये जो अभी मैं बताने जा रहा हूँ इसे आप लोग ज़रूर ध्यान से देख लें, क्योंकि इन छात्रों को कभी पैसा मिलेगा ही नहीं, ठीक है। छात्र जो है बिहार के मूल निवासी होना चाहिए। आपने आपको जो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है, आधार कार्ड है, उससे थ्रू आपका प्रूफ होना चाहिए कि आप बिहार के रहने वाले हैं। छात्रा बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी से किसी भी डिवीजन में स्नातक पास होनी चाहिए। जरूरी नहीं है कि आप फर्स्ट डिवीजन है, सेकंड डिवीजन है, थर्ड डिवीजन है, क्योंकि ऐसे तो ऑनर्स में थर्ड क्लास होता नहीं है, फर्स्ट सेकंड क्लास ही होता है। तो आप किसी भी डिवीजन से स्नातक पास हैं, सभी को पैसा दिया जाएगा। इस योजना का लाभ सभी जाति के छात्राओं को मिलेगा, S T, O B C, general सभी जाति के छात्राओं को इसका लाभ दिया जाएगा। जिस कॉलेज या जिस विषय का मान्यता प्राप्त नहीं है उस कॉलेज या उस ऑनर्स विषय में स्नातक पास करने वाली छात्राओं को इस योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा। सपोर्ट डेट, बहुत सारे ऐसे प्राइवेट कॉलेज हैं जिनको कि यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा मान्यता प्राप्त नहीं दिया गया है और उस कॉलेज में आपका एडमिशन है। इसका पता आप लोग एडमिशन कराने से पहले यूजीसी का वेबसाइट पर जाके आप लोग चेक कर सकते हैं कि इस वेबसाइट, ये जो कॉलेज है यूजीसी के वेबसाइट पे है, उसका मान्यता प्राप्त है या फिर नहीं है। तो जिस कॉलेज का मान्यता प्राप्त नहीं है उसमें अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ है तो ऐसे छात्राओं का जो है वो पैसा नहीं दिया जाएगा। इस बात को आप लोग ध्यान में रख लें, क्योंकि जिसमें एडमिशन होता है उसमें कॉलेज पैसा कमाने के चक्कर में सभी छात्र छात्राओं का एडमिशन तो ले लेते हैं, बट बाद में फिर छात्राओं को परेशानियां झेलनी पड़ती है। आगे बात करते हैं आवेदन करने का कुछ आवश्यक जो कागजात है, कौन कौन से कागजात लगने वाले हैं, इसे आप लोग डिटेल से रख लें, क्योंकि जब आप फॉर्म भरवाने जाएंगे या फिर खुद से भी भर सकते हैं, बहुत ईजी प्रोसेस है इसका, तो उसमें कोई भी प्रक्रिया आप लोग मतलब परेशानी ना हो, क्योंकि फॉर्म भरने में तो जीरो रुपीज़ लग रहा है। स्नातक पास मार्कशीट आप लोग के पास होना चाहिए, जिसके पास नहीं है वो जाके यूनिवर्सिटी या कॉलेज से अपना मार्कशीट उठा लेंगे। आधार कार्ड ये सभी के पास होता ही है। उसके बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं आ, निवास प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र चाहिए आधार कार्ड के अनुसार, तो ये भी सबके पास होता है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आधार कार्ड में कुछ और डिटेल्स है और आपका जो निवास प्रमाण पत्र उसमें कुछ और डिटेल्स है, नहीं, दोनों का बहुत आर इक्वल सेम होना चाहिए।
उसके बाद बात करें तो आपके पास बैंक पासबुक बैंक पासबुक आपके पास होना चाहिए, जिसमें कि आधार कार्ड लिंक होना चाहिए, छात्रों का नाम सही से होना चाहिए, अकाउंट का किसी भी व्यक्ति से ज्वाइंट नहीं होना चाहिए, यानी आपका सिंगल अकाउंट होना चाहिए। बहुत सारे जगह आप देखते होंगे कि ज्वाइंट खाता भी मिलता है, जैसे कि जैसे कोई छात्र है उसमें उसकी मम्मी का आ, साथ में ज्वाइंट खाता है या फिर पिताजी का ज्वाइंट खाता है, तो वैसा नहीं होना चाहिए, सिंगल होना चाहिए। जिस छात्रा का शादी हो गया होगा तो हस्बैंड के साथ ज्वाइंट खाता होगा, तो वैसा नहीं होना चाहिए, सिंगल खाता होनी चाहिए, उसमें किसी का साथ ज्वाइंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपका जो है मोबाइल नंबर होना चाहिए। मोबाइल नंबर के बारे में यहाँ बताया गया है कि मोबाइल नंबर अवश्य होना चाहिए। मोबाइल नंबर के बाद यहाँ पे ईमेल आईडी होना चाहिए। ईमेल आईडी के बाद देख सकते हैं यहाँ पे कि मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के लाभ लेने वाली सभी छात्राओं को सूचित किया जाता है कि उपयुक्त आवश्यक कागजातों को तैयार रखें एवं कागजात में किसी भी तरह की कोई त्रुटि हो तो उसे जल्द से जल्द आप सुधार कर लें, यानी आप सुधार करके भी आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा लिंक दिया गया है, लिंक के बारे में मैं समझा देता हूँ। हालांकि आप जैसे गूगल या क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे, वहाँ पे सर्च करेंगे मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना 2023 तो लिंक आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे करना क्या होता है, यहाँ पे चार लिंक दिया गया है। ये ये जो मैं आर्टिकल पढ़ रहा हूँ ना, ये आर्टिकल का लिंक मैं डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जाके इस आर्टिकल को पढ़ लेंगे और यहीं से अपना सारा काम कर सकते हैं। सबसे पहले अप्लाई करने के लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है, जो कि मैं भी बता दूंगा। उसके बाद लॉगिन कर सकते हैं। जब रजिस्ट्रेशन करेंगे तो वहाँ पे आपको आईडी पासवर्ड दिया जाएगा, उस आईडी पासवर्ड को आपको याद रखना है। उस आईडी पासवर्ड के द्वारा जैसे एक मंथ हो जाएगा, दो मंथ हो जाएगा, पता चलने लगेगा कि बहुत सारे कॉलेज का पैसा वहाँ आ गया है अकाउंट में और हाँ, इस कॉलेज के छात्रों का नहीं आया है। तो चेक फॉर स्टेटस, अपना एप्लीकेशन का स्टेटस भी चेक करते हैं, सक्सेसफुल हुआ है या फिर नहीं हुआ है, पैसा आया है या नहीं हुआ है, जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है वो कहाँ तक है, यहाँ पे भी चेक कर सकते हैं। नीचे देख सकते हैं name of in scholarship list, अगर स्कॉलरशिप के लिस्ट में आपका नाम है तो वो भी चेक कर सकते हैं। लिस्ट ऑफ कॉलेज यहाँ पे चेक कर सकते हैं, कौन कौन सा कॉलेज का मान्यता प्राप्त है, वो कॉलेज का आएगा या फिर नहीं आएगा। लिस्ट ऑफ कोर्स है, ऑफिशियल वेबसाइट है, सारा चीज़ यहाँ से आप लोग चेक कर सकते हैं, कहीं भटकने का ज़रूरत नहीं है। तो <laughs> मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन दूंगा। सबसे पहले अप्लाई रजिस्ट्रेशन, अगर आप किसी कैफ़े वाले के पास जाकर करवा रहे हैं तो वो लोग कर ही देंगे, अदरवाइज आप खुद से भी कर सकते हैं। जिस प्रकार से मैं बता रहा हूँ, आप फ़ोन में भी इसे वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। क्लिक here पे जैसे आप ऑप्शन करेंगे तो जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर लिया जाएगा। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। और सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं चार प्रो चार प्रक्रिया के तहत यहाँ पे होगा, स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन होगा, इस पर क्लिक करेंगे तो स्टेशन का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। दूसरा में वेरिफिकेशन होगा, जो कि आपके मोबाइल नंबर के ओटीपी के तहत वेरिफिकेशन लिया जाएगा। तीसरा में student will receive candidate candidates after will full verification यहाँ पर लिया जाएगा। उसके बाद पेमेंट का जो ऑप्शन होगा वो दिया गया है, चार ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। गाइडलाइन फॉर स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन स्नातक 2021 स्कॉलरशिप पोर्टल बिहार का ये है। क्लिक है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मैं पंजीयन के लिए दिए गए निर्देश को पढ़ा और समझा है, तो यहाँ पे आपको यश का टिक लगा देना है। उसके नीचे बैंक अकाउंट आईएफएससी कोड आधार नंबर मेरी उस प्रतिनिधि द्वारा भरा गया है, तो यहाँ पे भी आपको यश का टिक लगा देना है, क्योंकि बैंक अकाउंट नंबर ये सब बहुत बढ़िया से भरना होगा।
मेरे द्वारा दिया गया बैंक अकाउंट ज्वाइंट नहीं है तथा यह अकाउंट मेरे नाम का है, मैं इस बैंक अकाउंट की योजना की पूरी तरह से कार्यरत रखूँगा या रखूँगी, तो यहाँ पे आपको ट्रिक लगा देना है। नीचे मैं बिहार का निवासी हूँ और मैं अपने आधार संख्या को स्वेच्छापूर्ण दे रही हूँ, जिसका उपयोग बिहार सरकार के अंतर्गत दिए लाभों को प्रदान करने में मेरी पहचान स्थापित करने को प्रमाणित किया जा सकता है। इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखा गया है, आपको जो समझ में उसे आप पढ़ सकते हैं। तो आप यहाँ पे इसको क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे उसके बाद ये आपके पास इस प्रकार से खुल के ओपन हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करना है, तो जो भी यूनिवर्सिटी है बिहार का सारा यूनिवर्सिटी यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे मैं तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी को खोज रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो आईटीआई कॉलेज है ना बहुत सारा, जैसे कि टेक्नोलॉजी कॉलेज है, तो उससे भी रिलेटेड ग्रेजुएशन होता है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, इसीलिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये भी दिखाई देगा Indian Institute of Information Technology Bhagalpur, ठीक है। तो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी मिल जाएगा। उसके बाद जो गवर्नमेंट का यूनिवर्सिटी है वो भी मिल जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी को देखते हैं, तो तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, तो आप तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी पे क्लिक कर देंगे। तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रोल नंबर डालना होगा। मेरे पास रोल नंबर है नहीं, नहीं तो मैं यहाँ पे रोल नंबर डाल देता, क्योंकि मैं यहाँ पे किसी छात्रा का अप्लाई तो नहीं कर रहा। तो यहाँ पे रोल नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे रोल नंबर, यहाँ यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन इनरोल नंबर डालना है, ठीक है। उसके बाद नीचे रोल नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको फादर का नाम लिखना है और अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है। उसके बाद यहाँ पे कैंडिडेट नेम लिखना है। गेट डिटेल्स पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारा डिटेल्स आपके पास खुल के ओपन हो जाएगा, क्योंकि जो पोर्टल है वहाँ पे ऑलरेडी आप लोग का नाम अपलोड कर रखा है। तो ये छोटी सी प्रक्रिया है जिसमें कि ये प्रथम प्रक्रिया है, उसके बाद दूसरा तीसरा सारे आएंगे, क्योंकि यहाँ पे स्टूडेंट वाला सेक्शन देख रहे हैं। अगर स्टूडेंट वाला सेक्शन पे देखेंगे तो यहाँ पे लॉगिन फॉर स्टूडेंट के लिए आ जाएगा। यहाँ पे आप बार बार लॉगिन करके अपना स्टेटस जो है चेक कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन का स्टेटस या फिर फॉर्म अप्लाई करने का स्टेटस या फिर पैसा कटने आने का क्या स्टेटस है, उस पर क्लिक करके आप बार बार चेक कर पाएंगे। यहाँ पे आपको पेमेंट का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। जैसे पेमेंट पे जैसे आप आएंगे तो list of the student for payment, अभी तक कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको पेमेंट किया जा चुका है या फिर कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका अभी तक पेमेंट नहीं है या रद्द हुआ है, सारा रिपोर्ट यहाँ पे बता दिया जाता है। वेबसाइट बहुत ही स्मूथली काम करता है। बट आप लोग तो न्यू फ्रेशर हैं, तो आप लोग को रजिस्ट्रेशन पहले करना होगा, उसके बाद इसी तरह से अप्लाई करना होगा, जो कि अप्लाई आठ तारीख से ही स्टार्ट हो गया है। तो अगर आप लोग खुद से अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं तो आपसे नज़दीकी जो भी कैफ़े है उस कैफ़े वाला के पास जाके आप लोग अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि अप्लाई के चार चरण होगी। पहले चरण में स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन होगा, दूसरे में वेरिफिकेशन, तीसरे में स्टूडेंट का और चौथे में पेमेंट होगा। इसके बाद जो आप लोग का एप्लीकेशन होगा ये सक्सेसफुल हो जाएगा, उसका हार्ड कॉपी प्रिंट निकाल के आप लोग अपने पास रख सकते हैं। वहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड आईडी भी दिया रहेगा, जिसके थ्रू आप बार बार लॉगिन करके चेक कर पाएंगे। आई होप कोई छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो को दोस्तों के भी शेयर कीजिएगा।
बाकी अगर किसी का कोई भी कन्फ्यूजन हो, किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट हो तो TMBU info social media handle को आप फॉलो करके वहाँ पे अपनी जानकारी बता सकते हैं, अपने डाउट को क्लियर करवा सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में भी अपने कमेंट को छोड़ सकते हैं।
थैंक यू वेरी मच. उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई हो। सही में वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे आगे और भी लोगों तक ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि आपका वीडियो शेयर करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है। बड़ी मेहनत से हम वीडियो बनाते हैं और हम चाहते हैं ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। बाकी इस वीडियो पर आपका क्या विचार है, आपकी क्या ओपिनियन है, कॉमेंट सेक्शन खुला हुआ है, अपनी लोकेशन के साथ ज़रूर लिखिएगा।